नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है aarvistudyiq चैनल में। आप देख रहे हैं डेली यूज सेंटेंस का इंग्लिश फार्मूला नंबर नाइन्थ। इस फार्मूला में हम देखेंगे कि there is a lot to, there is a lot to को किस प्रकार से सेंटेंस में यूज करते हैं। अगर हम फार्मूला की बात करें तो फार्मूला किस प्रकार से होगा, there is a lot to से सेंटेंस की स्टार्ट होंगी, प्लस वर्ब का पहला रूप, प्लस उसमें नाउ लगेगा, उसके बाद प्लस ऑब्जेक्ट। इस प्रकार का सेंटेंस स्ट्रक्चर रहेगा। और इस सेंटेंस स्ट्रक्चर का यूज़ करके हम कैसे दैनंदिन जीवन में इंग्लिश बोल पाते हैं, ये आज हम इस फार्मूला में हम देखेंगे। जैसे कि हिंदी के वर्ड्स है, अब there is a lot to, इसका प्राइमरली मीनिंग क्या होता है, अब बहुत है, बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, इस प्रकार से हिंदी में इसका अर्थ होता है। अब यहाँ पे कुछ हिंदी के वर्ड्स दिए गए हैं। लंबे दिन के बाद अब बहुत सोना है, इतने स्वादिष्ट भोजन के साथ अब खाने के लिए बहुत कुछ है, निर्णय लेने से पहले अभी बहुत कुछ सोचना है, अभी आपके शिक्षक से बहुत कुछ सीखना है, अभी आराम करने और ब्रेक लेने के लिए बहुत कुछ है। इस प्रकार से सेंटेंस यहाँ पे बहुत कुछ है। प्राइमरली ये जो यूज़ किया गया है वो there is a lot of lot to, इसके लिए यूज़ किया गया है हिंदी में मीनिंग। चलिए इसका यूज़ करके हम सेंटेंस स्ट्रक्चर किस प्रकार से इंग्लिश में बनाते हैं आज के क्लासेस में देखते हैं। अगर हम सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करें तो सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसा होगा, यहाँ पे होगा there is a lot to, उसके बाद वर्ब का पहला रूप और उसके बाद प्लस नाउ और उसके बाद आई ऑब्जेक्टिव। यहाँ पे there is a lot to, इसका प्राइमरली मीनिंग्स होता है बहुत कुछ है, बहुत कुछ है। तो चलिए सेंटेंस से हम समझते हैं। There is a lot to see now in this beautiful city, there is a lot to see now in this beautiful city. यहाँ पे there is a lot to see, ये हो गया, हो गया वर्ब का पहला रूप। नाउ, यहाँ पे नाउ कंजक्शन है, ठीक है। इन दिस ब्यूटीफुल सिटी, ये हो गया ऑब्जेक्टिव। इसको अगर हम हिंदी में देखेंगे तो क्या होगा, इस खूबसूरत शहर में अब देखने के लिए बहुत कुछ है, इस खूबसूरत शहर में अब देखने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to see now in this beautiful city. There is a lot to eat now with all the delicious food. There is a lot to eat now with all this delicious food. इतने स्वादिष्ट भोजन के साथ अब खाने के लिए बहुत कुछ है, इतने स्वादिष्ट भोजन के साथ अब खाने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to talk about now with your friends. There is a lot to talk about now with your friends. आप अभी आपके दोस्त के साथ बात करने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to, यहाँ पे बहुत कुछ है के लिए क्या यूज किया गया है, there is a lot to talk यानी बात करना, अबाउट नाउ, यहाँ पे टॉक अबाउट ये क्या हो गया, फ्रेज, एक प्रकार से फ्रेज है ये। नाउ यहाँ पे conjunction word, with your friends ये हो गया ऑब्जेक्टिव। अभी आपके दोस्तों के साथ बात करने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to talk about now with your friends. There is a lot to do now before the day end. दिन खत्म होने से पहले अभी बहुत कुछ करना है। There is a lot to do now before the day ends.
There is a lot to think about now before making a decision. There is a lot to think about now before making a decision. निर्णय लेने से पहले अभी बहुत कुछ सोचना है। There is a lot to think about now, think about यानी सोचना, ये हो गया वर्ब का पहला रूप। नाउ ये कंजक्शन वर्ड हो गया। बिफोर मेकिंग अ डिसीजन ये हो गया ऑब्जेक्टिव, ठीक है। There is a lot to का मतलब होता है बहुत कुछ, ठीक है। अगर इसको हम हिंदी में देखेंगे तो there is a lot to think about now before making decision, निर्णय लेने से पहले अभी बहुत कुछ सोचना है। There is a lot to play now with this fun toys. There is a lot to play now with this fun toys. अब इस मज़ेदार खिलौने के साथ खेलने के लिए बहुत कुछ है। इस मज़ेदार खिलौने के साथ खेलने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to help now with the household chore. अब घर के कामों में बहुत मदद करनी पड़ती है। अब घर के कामों में बहुत मदद करनी पड़ती है। There is a lot to म्हणजे बहुत ज़्यादा। There is a lot to read now with the interesting book. इस दिलचस्प किताब के साथ अब पढ़ने के लिए बहुत कुछ है। इस दिलचस्प किताब के साथ अब पढ़ने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to read now with the interesting book. There is a lot to write now in your journal. अब आपकी पत्रिका में लिखने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to write now in your journal. अब आपकी पत्रिका में लिखने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to sleep now after a long day. लंबे दिन के बाद अब बहुत सोना है। लंबे दिन के बाद अब बहुत सोना है। There is a lot to sleep now after a long day. There is a lot to relax now and take a break. अभी आराम करने और ब्रेक लेने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to relax now and take a break. अभी आराम करने और ब्रेक लेने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to listen to now with your favourite music. अब आपके पसंदीदा संगीत के साथ सुनने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to dance now to celebrate this occasion. इस अवसर का जश्न मनाने के लिए अब बहुत कुछ नाचना बाकी है। इस अवसर का जश्न मनाने के लिए अब बहुत कुछ नाचना बाकी है। There is a lot to sing now along the your favourite song. अब आपके पसंदीदा गाने के साथ गाने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to sing now along to your favourite song. अब आपके पसंदीदा गानों के साथ गाने के लिए बहुत कुछ है। There is a lot to learn now from your teacher. There is a lot to learn now from your teachers.
अभी आपके शिक्षकों से बहुत कुछ सीखना है, अभी आपके शिक्षकों से बहुत कुछ सीखना है। अगर यहाँ पे आप देखते हो sentence structure, there is a lot to, बहुत कुछ के लिए यूज़ किया गया है। लर्न ये वर्ब का पहला रूप, now conjunction word, from your teachers ये हो गया ऑब्जेक्टिव। अभी आपके शिक्षकों से बहुत कुछ सीखना है, there is a lot to learn now from your teachers. इस प्रकार से आप there is a lot to का यूज़ करके, आप इस सेंटेंस स्ट्रक्चर का यूज़ करके हिंदी का सेंटेंस में कन्वर्ट करके आप डेली प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको जाते जाते कुछ टेस्ट दिए जा रहे हैं, इसको आपको सॉल्व करके हमारे कमेंट्स बॉक्स में लिखना है। There is a lot to plus verb plus now plus objective का यूज़ करके दिए गए हिंदी वर्ड्स को आपको इंग्लिश में कन्वर्ट करना है और डेली प्रैक्टिस करना है। दोस्तों, अगर हमारा ये इंग्लिश का इनिशिएटिव इंग्लिश फार्मूला जो सीरीज़ है अगर आपको अच्छा लग रहा है, प्यारा लग रहा है, तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए। आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमको ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेशन प्राप्त होते रहेगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।